नमस्कार दोस्तों, uric acid के जो भी मरीज हैं वो अक्सर इसे कंट्रोल करने के लिए परेशान रहते हैं और होना भी चाहिए, क्योंकि शरीर में हाई uric acid बनने की वजह से uric acid के मरीजों को बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इस बीमारी में शरीर के अपशिष्ट यानी कि जो गंदगी होती है वो पूरी तरह से बाहर नहीं निकल पाती है। इसके साथ ही शरीर में एसिड बनने लग जाता है, जिसकी वजह से सीने में जलन की शिकायत हो सकती है, अपच होती है। बहुत लोगों को नहीं पता है कि ये uric acid का कारण है, पर समझ लीजिए अगर आपके सीने में जलन हो रही है, अपच हो रही है और मूत्राशय में जलन हो रहा है, यानी कि पेशाब करने जा रहे हैं तो जलन की समस्या हो रही है, तो समझिए कि uric acid शरीर में बढ़ रहा है। ऐसे में uric acid के मरीजों के लिए ये बेहद ज़रूरी हो जाता है कि वो अपनी डेली रूटीन में कुछ बदलाव करें जिससे कि वो इस समस्या से बच सकें। अब ये तो हमने आपको बता दिया कि बदलाव करना पड़ेगा डेली रूटीन में, पर क्या बदलाव करना होगा जिससे कि uric acid की समस्या खत्म होगी, ये समझना बेहद जरूरी है। तो हम आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक इसीलिए जरूर आपको देखना है। थोड़ा भी स्किप करेंगे आपको सही से इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाएगी, तो वीडियो को अंत तक देखना है, ये ध्यान रखिए। इसके अलावा एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ताकि सभी को वीडियो मिल सके। आप सभी जब भी वीडियो को लाइक करते हैं मुझे बहुत खुशी होती है, तो कंजूसी क्यों करना, लाइक का एक बटन दबा दीजिए और साथ ही साथ कमेंट जरूर कीजिए। कमेंट में आप बताइए कि वीडियो कैसा लगता है या फिर किस टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हैं। दरअसल होता क्या है, जब भी आप वीडियो पर कुछ भी कमेंट करते हैं तो वीडियो रिकमेंड होता है, आगे बढ़ता है, और हम वीडियो इसीलिए बनाते हैं कि हम चाहते हैं कि मैक्सिमम लोगों तक पहुंचे। वीडियोज देखने का आपको भी फायदा हो और हमें भी फायदा होता है। वीडियोज आप सभी देखते हैं तो हमें भी इसका इनकम मिलता है, तो इसलिए प्लीज़ वीडियो को कमेंट जरूर कीजिए आप सभी देखते हैं तो, क्योंकि हम भी मेहनत करते हैं इसीलिए, और आप सबका भी फायदा हो ये हमेशा चाहते हैं, तो इसलिए प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर के साथ कमेंट जरूर कीजिए। तो 1000 लाइक का टारगेट रखते हैं, जरूर कीजिएगा, उम्मीद है आप सभी से। आइए आगे बढ़ते हैं, जानते हैं अब हम सभी uric acid को खत्म करने के तरीके के बारे में। आप देख रहे हैं ayurvedic upchar चैनल। दोस्तों, बहुत सारा पानी पीजिए, सबसे पहली बात तो यही है। जी हाँ, uric acid के मरीजों को शरीर में अपशिष्ट जमा होने की वजह से ज़्यादा दिक्कत होती है, तो उसको बाहर निकालने के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए, जिससे कि आपके शरीर से गंदगी बाहर निकल सके। अगर आपको हाई uric acid की प्रॉब्लम हो गई है तो कोशिश करें कि लगभग हर एक घंटे में एक बड़ा गिलास पानी आप जरूर पिएं। ऐसा करने से आपके शरीर में पानी की सही मात्रा बनी रहेगी, इससे आपका uric acid भी कंट्रोल में होने लग जाएगा धीरे धीरे। अब आप समझ लीजिए, मैंने आपको पहले ही बताया कि समझेंगे कैसे कि uric acid बढ़ रहा है, पेशाब में जलन हो रहा है, सीने में जलन की शिकायत है, या फिर आपका खाना सही से डाइजेस्ट नहीं हो रहा है, समझिए uric acid बढ़ रहा है शरीर में। आ, दूसरा जो तरीका है वो है स्ट्रेस फ्री जीवन जीना बहुत ज़रूरी है। uric acid के मरीजों को ये कोशिश करनी चाहिए कि वो तनाव मुक्त जीवन जिएं, क्योंकि स्ट्रेस की वजह से uric acid बढ़ जाता है। ऐसे में कोशिश करें कि कैफीन वाले खाद्य पदार्थों का सेवन न करें और घंटों स्क्रीन के सामने नहीं बैठना है आपको। अगर आपको स्क्रीन के सामने पूरा दिन बैठना पड़ता है तो समय-समय पर शरीर को आराम भी देना बेहद ज़रूरी है, ये ज़रूर करते रहिए। और जो भी uric acid के मरीज हैं उनको नींद पूरी करना बहुत ज़रूरी है, नींद आप ज़रूर पूरा कीजिए। एक सामान्य व्यक्ति को रोजाना 7 से 8 घंटे की नींद लेना बहुत ज़रूरी होता है। ऐसा माना जाता है कि नींद पूरी न होने पर शरीर से स्ट्रेस हार्मोन रिलीज हो जाता है, जिससे कि शरीर में uric acid बढ़ने लग जाता है, इसकी संभावना बढ़ जाती है। इसलिए uric acid के मरीज इस बात का ध्यान रखें कि आप रोजाना पर्याप्त मात्रा में नींद जरूर लें, मात्रा कहिए या पर्याप्त समय तक नींद जरूर लें। ये आपका सोना आपके लिए सोने के समान हो जाएगा कीमती। जी हाँ, इसके अलावा फाइबर की मात्रा बढ़ाएं भोजन में। शरीर में uric acid की मात्रा बढ़ने पर इस बात का आपको विशेष रूप से ख्याल रखना है कि अपनी डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा फाइबर को शामिल करना है। जी हाँ, ऐसी डाइट लीजिए जिसमें कि फाइबर हो, वो शरीर से अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है, इसलिए uric acid इससे कंट्रोल हो जाता है। अब फाइबर युक्त आहार कौन-कौन से हैं ये अगर आप जानना चाहते हैं तो इसी चैनल पर हमने दूसरा वीडियो बनाया हुआ है, उस वीडियो में हमने आपको बताया हुआ है कि फाइबर वाले आहार कौन-कौन से हैं। वैसे एक आध आहार के बारे में बता देते हैं, लेकिन आपको डिटेल चाहिए तो आप इसी चैनल पर पड़े हुए दूसरे वीडियो को देखिए, आपको पूर्णतः पता चलेगा फाइबर वाले आहार कौन-कौन से हैं। उस फल या सब्जी को हम सभी फाइबर वाले आहार कहते हैं जिसमें रेशा हो। अब जैसे फॉर एग्जांपल आप खीरा खाते हैं तो उसमें फाइबर है, आपके लिए आपके शरीर को वो फ़ायदा करेगा, आपके पेट को साफ करता है। अमरूद खाएंगे, इसमें भी फाइबर पाया जाता है, इससे भी आपका पेट साफ होगा। तो ये कुछ एक ऐसे खाद्य पदार्थ हैं जिनमें कि फाइबर पाया जाता है। आप चोकर वाली रोटी खाते हैं या फिर जिसमें भी मोटा अनाज होता है वो खाते हैं तो उसमें फाइबर पाया जाता है, उससे आपका पेट साफ होता है। जैसे कि बाजरा हो गया, इसकी रोटी खाएंगे तो पेट आपका बिल्कुल साफ हो जाएगा। तो ये तरीका है जिससे कि आप फाइबर को शरीर में बढ़ाइए। इससे क्या होगा, आपके पेट की लिवर की अच्छे से सफाई हो जाएगी, आपके शरीर में जितने भी अपशिष्ट हैं, गंदगी है, वो बाहर निकल जाएगी और फिर आपका uric acid कंट्रोल में आ जाएगा। uric acid को कंट्रोल करना क्यों जरूरी है वो हमने आपको बता ही दिया। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी ही नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। फिलहाल इस वीडियो से विदा लेते हैं, जुड़ेंगे नई वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखा आपने इसलिए दिल से धन्यवाद।